जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आदर्श बैच में। उम्मीद करता हूं आप सब एकदम बेहतरीन होंगे, एकदम शानदार होंगे। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। एटलीस्ट बैच की शुरुआत में एक मुस्कुराहट तो आप लोगों की बनती है, तो एक बार एक मुस्कुराता हुआ चेहरा आपका दिखना चाहिए और ये मुस्कुराता हुआ चेहरा प्यारे दोस्त आपका एग्जाम हॉल से बाहर भी आएगा। इस चीज़ के लिए हम प्रतिबद्ध हैं। RWA टीम प्यारे बच्चे इसी बात के लिए जानी जाती है कि आप एग्जाम हॉल से अगर मेहनत करेंगे तो मुस्कुराते हुए ही बाहर आएंगे। तो प्यारे बच्चे बहुत सारा स्वागत है, बहुत सारा प्यारे बच्चे जो आप लोगों ने भरोसा किया है उस भरोसे को पूरा करने के लिए हम हर एक क्लास में मिलकर के मेहनत करेंगे। और स्टैटिक जीके की एक क्लास के लिए प्यारे बच्चे एक प्रॉमिस मैं आपसे करता हूं, आपने अब तक स्टैटिक जीके पढ़ी होगी, सीएचएसएल में पढ़ी होगी, इससे पहले शायद सीजीएल में पढ़ी होगी या उससे पहले भी पढ़ी होगी। मैं एक प्रॉमिस करता हूं, एमटीएस की जो प्यारे बच्चे स्टैटिक जीके होगी ये आपकी full and final static GK होगी। इसके बाद आप चाहे कहीं भी स्टैटिक जीके मत पढ़ना, हमारे ही आगे आने वाले बैचेज में आपको स्टैटिक जीके पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसको इतना बेहतर हम लोग बनाएंगे और ये बात का फील आप क्लासेस के साथ करते रहेंगे। तो एक बार लिख देंगे वी आर रेडी। तो शुरुआत के लिए प्यारे बच्चे आप लोग तैयार हैं बहुत अच्छे से, थोड़ा थोड़ा करके और एक विशेष रूप से एसएससी क्या पूछती है आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, वो सारा काम मेरा होगा। बस आप लोगों को बहुत ध्यान से डेली हम जो चीज़ें पढ़ेंगे वो आपको प्यारे बच्चे कम से कम 10 से 15 मिनट रिवाइज करनी होंगी, मतलब 10-15 मिनट आपको रिवीजन के लिए देने होंगे। ये एक प्रॉमिस आप लोगों की तरफ से हमारे लिए बनता है। तो शुरू करेंगे प्यारे बच्चे आज की क्लास को। तो आज की क्लास को शुरू करने से पहले प्यारे बच्चे किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने से पहले आप परीक्षा कौन सी देने जा रहे हैं, तो आप लोग अभी एसएससी का एमटीएस देने जाएंगे, तो किसी भी परीक्षा को देने से पहले हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि हम लोगों को पढ़ना क्या है। ठीक है, अगर आप नहीं पढ़ेंगे और बेतरतीब तरीके से कुछ भी पढ़ेंगे तो कुछ भी पढ़ने में प्यारे बच्चे आप लोगों की एनर्जी बेकार जाती है, आप लोगों का टाइम बेकार जाता है। तो वो सेलेक्टेड चीज़ें हम लोगों को कौन सी पढ़नी है और किस क्रम में पढ़नी है अभी आप देख लेना, ताकि आप लोगों को ये आइडिया रहे कि हम किस चैप्टर को किस क्रम से पढ़ते हुए जाएंगे और उसी ऑर्डर में प्यारे बच्चे हम उसको फिनिश कर रहे होंगे। ठीक है, जो ऑर्डर आपको आज यहाँ लिखा रहेगा तो आप लोगों को ये पता रहेगा कौन सा चैप्टर हम कब करने वाले हैं। तो एक बार शुरू करेंगे प्यारे बच्चे, बहुत ध्यान से ये आपका नोट होना चाहिए मटेरियल सारा कि हम किस क्रम में पढ़ने वाले हैं। सारे टॉपिक प्यारे बच्चे हम इसी सीरीज में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम आज की क्लास में आज की क्लास में प्यारे बच्चे शास्त्रीय नृत्यों के बारे में जानेंगे। क्लासिकल डांस क्या होते हैं, क्लासिकल डांस कितने हैं, क्लासिकल डांस से क्या क्या क्वेश्चन एसएससी पूछती है। कल की क्लास में प्यारे बच्चे इसी शास्त्रीय नृत्य से संबंधित जो कलाकार हैं, जैसे पूछ लेता है कई बार आपसे पूछ लेगा भैया किसी का भी नाम दे करके पूछ लेगा हेममालिनी किस नृत्य से संबंधित है, एक बेसिक क्वेश्चन है। पूछता मृणालिनी साराभाई, सोनल मानसिंह आदि या रुक्मणी देवी अरुंडेल, ये किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है, ये हम कल की क्लास में कर रहे होंगे। उसके बाद में प्यारे बच्चे लगभग एक क्लास ये हो गई, एक क्लास ये हो गई, दो क्लास में प्यारे बच्चे हम आपका सारे फेस्टिवल्स जो होते हैं प्यारे बच्चे इंडिया में वो कर रहे होंगे। प्यारे बच्चे दो आपका एक क्लास में हम वाद्य यंत्र जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, चाहे वीणा हो, चाहे तबला हो आपका, चाहे सहनाई हो, और उनसे क्या क्या क्वेश्चन एसएससी पूछ सकती है। फिर हम प्यारे बच्चे आपका म्यूजिक की तरफ बढ़ेंगे, संगीत से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। एक क्लास में हम ये कर लेंगे। एक क्लास में प्यारे बच्चे हम चित्रकला पढ़ लेंगे, ठीक है। भारतीय परिधान और मार्शल आर्ट और युद्ध कला, ये दोनों के दोनों टॉपिक एक क्लास में हम कर लेंगे। मैं आपको बता रहा हूं कि कितनी क्लासेस में हम इसको खत्म कर लेंगे, ठीक है। लोक नृत्य के लिए प्यारे बच्चे हमारी तीन क्लास होने वाली हैं, क्योंकि ये सबसे जटिल टॉपिक माना जाता है। कहते हैं कि भैया लोक नृत्य हमारे हाथ नहीं आते हैं, पता नहीं कहाँ से पूछ लेता है। लेकिन जो बच्चे पुराने स्टूडेंट होंगे एक बार थम्स अप करना, क्या कभी ऐसा होता है कि एक आध लोक नृत्य की बात तो मैं नहीं करता, लेकिन हम लोक नृत्य भी बहुत अच्छे से प्यारे बच्चे पढ़ेंगे और आप परीक्षा में करके आओगे, ठीक है। तो कितनी क्लासेज हो गई यहाँ तक हमारी? चार, तीन, सात, एक, आठ और तीन, ग्यारह क्लासेज में हम प्यारे बच्चे सारा आर्ट एंड कल्चर पढ़ लेंगे। और आर्ट एंड कल्चर प्यारे बच्चे मोस्ट इंपोर्टेंट एक सेक्शन है, मोस्ट इंपोर्टेंट सेक्शन है एसएससी के लिए। आज एसएससी जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है वो आर्ट एंड कल्चर से पूछता है। यानी स्टैटिक जीके के प्यारे बच्चे आपसे जो छः से सात या आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इतना आप मान लो उन छः से सात आठ क्वेश्चन में तीन से चार क्वेश्चन आपका आर्ट एंड कल्चर से पूछे जाने हैं। तो आर्ट एंड कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझ रहे हैं आप। चार क्वेश्चन अगर पूछ ले तो बारह मार्क्स बनते हैं, जो किसी भी सिलेक्शन को प्यारे बच्चे फाइनलाइज करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्कोर होता है। जब हम आर्ट एंड कल्चर पढ़ लेंगे उसके बाद प्यारे बच्चे हम बुक सेक्शन पढ़ेंगे, जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है एसएससी के लिए। मैंने आपको बताया था एसएससी के लिए प्यारे बच्चे जीएस की स्ट्रेटजी के लिए मैंने परसों वीडियो बनाई थी, आप लोगों ने अगर नहीं देखी है तो जरूर देखना, देख लेना strategy for GS in MTS, वो मैंने वीडियो बनाई है। तो मैंने आपको बताया था 2022 में आपका प्यारे बच्चे लगभग 50 से 60 क्वेश्चन बुक्स एंड ऑथर्स से पूछे गए। इसके बाद हम सारे अवार्ड्स पढ़ रहे होंगे, चाहे किसी भी फील्ड के हों, स्टेट अवार्ड्स हो या नेशनल अवार्ड्स हो या इंटरनेशनल अवार्ड्स हो, ठीक है। फिर हम प्यारे बच्चे देखना, यहाँ पर एक चीज मैंने एक टॉपिक आप लोगों के लिए इस बार विशेष लिया है, पद्म पुरस्कार 2022 और 23। ये अलग से क्यों? क्योंकि प्यारे बच्चे आर्ट एंड कल्चर में जो क्वेश्चन बनते हैं, आप मेरी बात को बहुत गौर से सुनना। क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोगों से कि 2022 में पद्मश्री से सम्मानित कोई अमुक व्यक्ति किस क्षेत्र के लिए जाने जाते हैं। तो आर्ट एंड कल्चर के लिए 2022 और 23 में जिनको चाहे पद्मश्री मिला हो, पद्म भूषण मिला हो या पद्म विभूषण मिला हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये मैं आप लोगों को कवर कराऊंगा।
दिन और दिवस पढ़ेंगे। इसके बाद प्यारे बच्चे स्पोर्ट्स हम पढ़ रहे होंगे, फिर नेशनल पार्क, और नेशनल पार्क में ही प्यारे बच्चे हम यहाँ पर टाइगर रिजर्व, ठीक है, अगर यहीं पर हम प्यारे बच्चे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, क्या बोलेंगे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यानी वन्य जीव अभ्यारण्य, और यहीं पर ही प्यारे बच्चे हम बायोस्फीयर रिजर्व यानी कि जो बायोस्फीयर हमारे प्यारे बच्चे संरक्षित क्षेत्र हैं वो पढ़ रहे होंगे। भारत के पड़ोसी देश बहुत इंपॉर्टेंट है और याद रख लेना आप, इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ रहे होंगे। देश, राजधानी और मुद्रा, सभी देशों की प्यारे बच्चे करेंसी हम लोग पढ़ रहे होंगे। फिर प्रमुख स्थल, मेजर साइट, चाहे वो यूनेस्को की साइट हो उनके बारे में, भारत के प्रमुख किले हो गए, भारत के प्रमुख प्यारे बच्चे बीच हो गए, भारत के प्रमुख हिल स्टेशन हो गए, ये सारे हम प्रमुख स्थल में पढ़ रहे होंगे, ठीक है। प्रमुख व्यक्तित्व, फेमस पर्सनैलिटीज जो प्यारे बच्चे चर्चित रही हैं स्टैटिक जीके के लिहाज से, वो हम यहाँ पर पढ़ रहे होंगे। यहाँ पर प्यारे बच्चे हम डिफेंस सिस्टम ऑफ इंडिया पढ़ रहे होंगे। डिफेंस सिस्टम ऑफ इंडिया का मतलब हो गया सारा मिसाइल से लेकर के हमारा प्यारे बच्चे सैटेलाइट से लेकर के सारा रक्षक तंत्र, साथ में हम यहाँ पर armed forces, army, air force और नेवी के बारे में भी पढ़ रहे होंगे, उनकी कितनी कमांड है, कहाँ उनके हेडक्वार्टर हैं, ये सब हम इस सेक्शन में पढ़ेंगे। और फिर जो कुछ भी हमारा बच जाएगा टॉपिक, चाहे मान के चलो शास्त्रीय घराने हो गए या बाकी के जो भी टॉपिक है, विश्व में प्रथम, ऊंचा, लंबा, ये सब हम किस में पढ़ रहे होंगे, आपका प्यारे बच्चे मिसलेनियस में पढ़ रहे होंगे। तो इतनी बात आप समझ गए हैं प्यारे बच्चे, हम स्टैटिक जीके में क्या क्या कवर करने वाले हैं। जो कुछ भी हमारा बच जाएगा वो हम विविध में कवर कर लेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं, एक बार थम्स अप करेंगे। तो आज की क्लास प्यारे बच्चे कहाँ से शुरू होगी, हमारी शास्त्रीय नृत्य से शुरू होगी और कल शास्त्रीय नृत्य के कलाकार हम लोग पढ़ रहे हो। तो शुरू करते हैं भैया आज की क्लास को। तो आज की क्लास में प्यारे बच्चे हम पढ़ने वाले हैं शास्त्रीय नृत्य यानी कि क्लासिकल डांस, ठीक है। अच्छा, डांस समझ करके आपकी नजर में क्या आता है, डांस से आप क्या लोग समझते हैं? अगर मैं बोलूं डांस तो आप कहोगे भैया हमको नागिन डांस समझ में आता है एकदम से, हिप हॉप डांस आता है, और एक डांस होता है जो कोई कैसे भी कर देता है। तो डांस हाथ पैर का घुमाना नहीं होता कि तुमने कैसे भी डांस कर दिया, ये नृत्य नहीं है। अगर आप आज देखोगे सर्न इंस्टीट्यूट जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है, उसके आगे भगवान नटराज की मूर्ति लगी हुई है। भगवान नटराज की मूर्ति देखिए, यस और नो, एक बार बोलेंगे सारे दोस्त, अगर नहीं देखिए तो मैं आपको दिखा देता हूं। ये मतलब चीजें हमारे जानने के लिए बहुत जरूरी हैं, अदरवाइज तो प्यारे बच्चे हम मतलब स्टैटिक जी के मीन्स रट्टाफिकेशन तो हम लोग करते ही हैं। मेरे हिसाब से तो मैक्सिमम बच्चों ने देखी होगी नटराज मूर्ति, नहीं देखी है तो एक बार देखें और मैं आपको बताऊंगा प्यारे बच्चे। देख रखी है ना मूर्ति?
बताएंगे एक बार। तो नटराज की जो मूर्ति है, किसकी मूर्ति है? भगवान शिव की मूर्ति है। इतनी बात जानते हैं? हाँ जी भैया, इतनी बात हम लोग जानते हैं कि ये भगवान शिव की मूर्ति है। ठीक है, तो जो नृत्य पैदा हुआ है ये प्यारे बच्चे संरचना के लिए, इस पृथ्वी को बनाने के लिए भगवान शिव ने नृत्य किया। और ये भगवान शिव की मूर्ति है, नटराज की मूर्ति है। क्योंकि आज भी लोगों के सामने क्वेश्चन है कि पहली चीज कैसे बनी होगी। जैसे हम बोलते हैं मुर्गी पहले बनी या अंडा पहले बना, तुम्हारा क्या आंसर होगा? आप कहेंगे भैया पता नहीं है। तो मतलब पृथ्वी की संरचना कैसे हुई, इसके लिए नृत्य किया भगवान शिव ने, क्योंकि भगवान शिव को प्यारे बच्चे रचनाकार और संहारक दोनों ही कहा जाता है कि उन्होंने निर्माण भी किया, क्या बोलते हैं उन्होंने कि क्रिएशन भी किया, और प्यारे बच्चे उन्होंने विनाश भी किया, डिस्ट्रॉय भी किया बुरी ताकतों को। और ऐसी ही मुद्रा नटराज मूर्ति में वो पैर रखे हुए हैं, किसके ऊपर? अपस्मार राक्षस के ऊपर। तो दुनिया में सबसे पहले डांस के बारे में नटराज मूर्ति से पता चलता। इतनी बात क्लियर? किसी भी शास्त्रीय नृत्य का प्यारे बच्चे प्रतीक या साइन कौन सा है? वो नटराज की मूर्ति है। अच्छा, शास्त्रीय नृत्यों के बारे में जानकारी यानी लिखा हुआ कहां मिला? तो शास्त्रीय नृत्यों के बारे में जानकारी भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में मिलती है। बहुत बार एसएससी ने पूछा है नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है, तो भरत मुनि राइटर हैं। और प्यारे बच्चे किसके बारे में जानकारी देते हैं? क्लासिकल डांस के बारे में जानकारी देते हैं। एक और पुस्तक है अभिनय दर्पण। क्या बोलोगे? अभिनय दर्पण। एक और बुक है अभिनय दर्पण। क्या बोलोगे? अभिनय दर्पण पुस्तक किसके बारे में जानकारी देती है? तो क्या बोलोगे? अभिनय दर्पण जो पुस्तक है भैया जी, ये जानकारी देती है क्लासिकल डांस के बारे में। और इसके जो राइटर हैं, इसके जो ऑथर हैं, इसके जो लेखक हैं, उनका नाम है नंदिकेश्वर। क्या बोलोगे? राइटर कौन है? नंदिकेश्वर हैं। इनके राइटर हैं नंदिकेश्वर। तो कौन सी दो पुस्तकें हैं जो हमको प्यारे बच्चे शास्त्रीय नृत्य के बारे में बताती हैं? तो आपका आंसर आएगा एक तो भैया जी नाट्य शास्त्र है। अच्छा, दूसरी कौन सी किताब है? तो आप कहेंगे दूसरी पुस्तक का नाम है अभिनय दर्पण, जिसके राइटर हैं कौन? आपका नंदिकेश्वर। तो दो चीजें तो ये आपको पता होनी चाहिए। आगे चले, शास्त्रीय नृत्यों की कुल संख्या कितनी है? आठ है। देखो, कभी कभी हम लोगों को लगता है भैया नृत्य तो बहुत सारे हैं, वो फोक डांस हैं, उनको हम लोक नृत्य बोलते हैं जो राज्यों में है। शास्त्रीय नृत्य कितने हैं सिर्फ और सिर्फ? तो आपका आंसर आएगा शास्त्रीय नृत्यों की संख्या सिर्फ आठ है। कितनी है? सिर्फ और सिर्फ आठ है। और इन आठों के आठों शास्त्रीय नृत्य से एसएससी भर भर के क्वेश्चन पूछता है, ये बात याद है। कैसे क्वेश्चन पूछेगा वो मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे।
पहले आते हैं हम आठ शास्त्रीय नृत्य पर। ये आठ शास्त्रीय नृत्य है कौन कौन से, ध्यान से देखना। इधर शास्त्रीय नृत्य लिखे हुए हैं और इधर लिखे हुए हैं किस राज्य से उनका संबंध है। राज्य से संबंध से मतलब है जहां इनका ओरिजिन हुआ, जहां इनकी उत्पत्ति हुई है, जहां से ये शुरू हुए थे। भरतनाट्यम, ओडिसी, मणिपुरी, कुचिपुड़ी, कथक, कथकली, मोहिनीअट्टम और सत्रिया। तो ये आठ है हमारे शास्त्रीय नृत्य। और इनका संबंध किस प्यारे बच्चे स्टेट से है? तो भरतनाट्यम का संबंध किस राज्य से है? एसएससी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछेगी। भरतनाट्यम का संबंध किससे है? तमिलनाडु से है। किससे है? तमिलनाडु से। ओडिसी का संबंध ओडिशा से है। मणिपुरी का संबंध मणिपुर से है। कुचिपुड़ी का संबंध आंध्र प्रदेश से है। कथक का संबंध किससे है? उत्तर प्रदेश से है। कथकली का संबंध किससे है? केरल से है। मोहिनी अट्टम का संबंध किससे है? केरल से है। और सत्रिया का संबंध किससे है प्यारे बच्चे? वो असम से है। इतनी बात में कोई दिक्कत? आगे आएंगे। तो सबसे पहले पे फोकस करें और राइट इसको नोट करेंगे ध्यान से। भरतनाट्यम का संबंध है प्यारे बच्चे तमिलनाडु से, और ये सबसे पुराना, नोट करना, ये क्या है? सबसे पुराना शास्त्रीय नृत्य है। सबसे पुराना शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो क्या कहेंगे भैया? सबसे पुराना शास्त्रीय नृत्य है हमारा कौन? भरतनाट्यम। तीन शब्दों से बना हुआ है, भ र त। क्या बोलोगे? भ र त। इन सबका अपना एक अर्थ है। भय से मतलब होता है भाव, चेहरे का गेस्चर डांस करते टाइम। ऐसा नहीं है डांस आप खुशी में कर रहे हैं और चेहरा ऐसा बना रखा है रोया जैसा, जैसे कोई मजबूरी में डांस करा रहा हो। तो भगवान शिव जी ने भी दो तरह के डांस किए। तांडव जानते हो? तांडव एक तो किया उन्होंने रौद्र रूप में, जो गुस्से में किया उन्होंने, और एक किया उन्होंने आनंद में, जिससे ऋषि लोग खुश हुए, देवता लोग खुश हुए। तो क्या बोलते, वही भाव होता है कि नृत्य करते समय हमारे चेहरे पर भाव क्या है। र से मतलब होता है राग, म्यूजिक। तै से मतलब होता है, ये चीजें आप नोट मत करना, ठीक है। क्या बोलोगे? तै से मतलब होता है ताल। भाई पैरों की ताल दी जाती है ना डांस में, उसके बिना तो कोई है ही नहीं, बगैर ताल के तो नृत्य का कोई अर्थ ही नहीं बनता। ओडिसी का संबंध उड़ीसा से है, मणिपुरी मणिपुर, कच्ची पूड़ी, कच्ची पूड़ी रह गई, ऐसे समझ लो पूड़ी आधी तो भगवान जी को भोग लगाते हैं, या कच्ची पूड़ी कौन खा सकता है? अंधा ही खा सकता है। अगर देखता है तो कहेगा ना तुमसे, भैया तुमको पूड़ी बनानी नहीं आती, कच्ची पूड़ी खिलाते हो। कच्ची पूड़ी आंध्र प्रदेश, कथक उत्तर प्रदेश। यूपी के जो है वो थकते नहीं है बिल्कुल भी, ऐसा नहीं है और स्टेट वाले थक जाते हैं, मैं ऐसे ही कह रहा हूँ। यूपी के मतलब थोड़े बोलते हैं ना कि ज्यादा डायलॉग्स देते हैं, थकते नहीं है डायलॉग देने में। कथकली केरल में, केरल में कली पहनते हैं बालों में, ठीक है, गजरा लगाया जाता है आज भी, हमारे यहाँ नहीं लगता उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में शादी के समय गजरा लगाया जाता है। मोहिनी अट्टम प्यारे बच्चे केरल का है। सत्रिया असम का सबसे नया शास्त्रीय नृत्य है। क्या बोलोगे? सबसे नया शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? न्यूएस्ट क्लासिकल डांस, सबसे नया शास्त्रीय नृत्य। आप कहेंगे भैया ओल्डेस्ट क्लासिकल डांस जो है, ओल्डेस्ट क्लासिकल डांस कौन सा है हमारा? ओल्डेस्ट क्लासिकल डांस है भरतनाट्यम। और न्यूएस्ट क्लासिकल डांस कौन सा है हमारा? न्यूएस्ट क्लासिकल डांस, तो आपका आंसर आएगा न्यूएस्ट क्लासिकल डांस, आपका आंसर आएगा कि सत्रिया है। इतनी बात में किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आते हैं हम इसके जियोग्राफिकल इंडिकेशन पे। कैसे जी, कि कौन सा नृत्य किस क्षेत्र में होता है। क्या आप जानते हैं तमिलनाडु भारत के कौन से हिस्से में है? बताइए इतनी बात, उत्तर में है कि दक्षिण में है तमिलनाडु? अगर हम प्यारे बच्चे भारत की बात करते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं कि भारत के कौन से हिस्से में प्यारे बच्चे तमिलनाडु है? तो क्या आंसर आएगा आप लोगों का? आप कहेंगे भैया तमिलनाडु जो है भारत के दक्षिणी हिस्से में। जानते हो इतनी बात या नहीं? आप कहेंगे हाँ भैया इतनी बेसिक जानकारी तो हमको है कि ये वाला जो क्षेत्र है ये तमिलनाडु वाला क्षेत्र हो गया। तो तमिलनाडु यानी भरतनाट्यम कौन से प्यारे बच्चे क्षेत्र में होता है? साउथ में, दक्षिण में। मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा आपको एसएससी ने कैसे पूछे हैं एरिया से। आज ही प्रैक्टिस करेंगे और हर चैप्टर के बाद में प्यारे बच्चे हम एक प्रैक्टिस सेशन लगाएंगे हर एक चैप्टर के बाद, ठीक है। उड़ीसा बताएंगे प्यारे बच्चे किधर है आपका? उड़ीसा भी लगभग साउथ में है। क्या बोलेंगे? ये भी दक्षिण का है। मणिपुर कहां पड़ता है भारत का? नॉर्थ ईस्ट का है मणिपुर। मणिपुर किधर है प्यारे बच्चे? नॉर्थ ईस्ट में है। नॉर्थ ईस्ट तो समझते हो ना, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये क्या है? ये वेस्ट है। तो इस वाले एरिया में पड़ता है नॉर्थ ईस्ट में। आंध्र प्रदेश कहाँ है प्यारे बच्चे? तो दक्षिण में है। यानी कुचिपुड़ी किस एरिया में होता है? साउथ में होता है। कथक, इससे क्वेश्चन एसएससी ने पूछा है कि शास्त्रीय नृत्यों में, क्लासिकल डांस में वो कौन सा डांस है जो उत्तर भारत में प्रस्तुत किया जाता है? तो उत्तर भारत का मतलब हो गया ये प्यारे बच्चे अकेला है जो नॉर्थ का है, क्योंकि उत्तर प्रदेश कहाँ है आपका? नॉर्थ में है, ठीक है। केरल किधर है प्यारे बच्चे? ये साउथ में है।
साउथ में है। मोहिनी अट्टम प्यारे बच्चे केरल के लिए इधर ही एरिया हो गया, तो मोहिनी अट्टम क्या बोलोगे? साउथ में है। और सत्रिया असम कहां पड़ेगा आपका प्यारे बच्चे? असम आप कहेंगे कि ये नॉर्थ ईस्ट में हो गया। अब मेरे क्वेश्चन सुनना ध्यान से और आंसर देना। पहला क्वेश्चन, ऐसा कौन सा राज्य है जिससे दो शास्त्रीय नृत्यों का संबंध है? मतलब ऐसा कौन सा स्टेट है जिससे प्यारे बच्चे दो क्लासिकल डांस हमारे रिलेट करते हैं? तो क्या आंसर आएगा बोलेंगे एक बार, आप कहेंगे भैया केरल। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन सुने, ऐसा कौन सा प्यारे बच्चे शास्त्रीय नृत्य है जो सिर्फ और सिर्फ उत्तर भारत में आयोजित होता है? कथक। अब मैं तुमसे पूछूं, उत्तर पूर्व भारत में कितने शास्त्रीय नृत्य संबंध रखते हैं? नॉर्थ ईस्ट से कितने शास्त्रीय नृत्यों का संबंध है? तो क्या बोलोगे? मणिपुरी और असम, दो का संबंध। तो अब आंसर करें, ऐसे कितने शास्त्रीय नृत्य हैं जो दक्षिण भारत से संबंध रखते हैं, यानी कि जो साउथ इंडिया से संबंध रखते हैं। तो आप क्या कहेंगे भैया साउथ इंडिया से हो गए हमारे पांच। तो साउथ इंडिया से पांच है, नॉर्थ ईस्ट से दो हैं, और प्यारे बच्चे नॉर्थ से कितना? कथक है। एक और बात याद करेंगे, कथक का दूसरा नाम है नटवरी नृत्य। क्या बोलेंगे? नटवरी नृत्य के नाम से किसको जाना जाता है? नटवरी का अर्थ होता है कृष्ण का नृत्य, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो कौन सा नृत्य है जिसको नटवरी के नाम से जाना जाता है? तो आप कहेंगे भैया उत्तर प्रदेश का कथक है। कोई दिक्कत इतनी बात में? एक बार आराम से चीजों को नोट कर लेंगे और जब नोट कर लेंगे तो मुझे बताएंगे कि आप नोट कर चुके हैं। बहुत बढ़िया, सभी दोस्तों का आंसर पांच आता हुआ, बहुत सही। सौरभ चौधरी, अनूप गौतम, अजीत सिंह रहाणे एक पुराने छात्र हैं, आईटीओ जया तिवारी, शिवानी राय पांच आंसर देते हुए, वेरी गुड। बोलेंगे भैया वेरी गुड। हाँ निर्भय यादव जी, अभी ये चीजें हम जानेंगे और धीरे धीरे सीखेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। अब आती है प्यारे बच्चे की एसएससी आज कहां पहुंच चुकी है अपने क्वेश्चन पूछने में, मैं आपको दिखाऊंगा। तो हम शुरू करेंगे, मैं आपसे कोई भी नृत्य पूछूंगा, आप बताएंगे मुझे एकदम से। अभी मैंने बताया आपको भरतनाट्यम। भरतनाट्यम कहां का था प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार। भरतनाट्यम कहां का लोक नृत्य था? सॉरी, शास्त्रीय नृत्य कहां का था? लोक बोल गया मैं इसको। कहां का क्लासिकल डांस था? तो आप कहेंगे भैया भरतनाट्यम। भरत, भरत नाम से क्या शब्द याद आता है? भरत मिलाप बोलते नहीं है, भरत मिलाप चल रहा है, दो लोग जब मिलते हैं, यस और नो। तो भरत नाम से आता है मिल शब्द, और मिल किस में आता है? वो आता है तमिल में, मिल शब्द, तमिलनाडु।
तमिलनाडु। एक तो ये चीज कभी नहीं भूलनी। अच्छा, अब इससे संबंधित क्वेश्चन क्या-क्या पूछे जाते हैं, ध्यान से देखिए प्यारे बच्चे। ये जो हमारा भरतनाट्यम है, इसके बारे में इसका पुराना नाम लिखें। एक तो लिखना, इसका पुराना नाम सदिर था, पहले इसको जाना जाता था सदिर नाम से। इसका पुराना नाम सदिर, क्या था पुराना नाम? इसका पुराना नाम सदिर था। ओल्ड नेम क्या था इसका? सदिर इसका पुराना नाम था। यह मंदिरों को समर्पित है, डिवोटेड टू टेम्पल्स। कहां आयोजन होता है इसका? मंदिरों में। यह मंदिरों को समर्पित है। क्या बोलेंगे आप? Devoted to temples. ऐसा कौन सा प्यारे बच्चे शास्त्रीय नृत्य है जो मंदिरों को समर्पित है? तो क्या बोलेंगे? वो भरतनाट्यम है हमारा। आगे आते हैं तीसरी बात पर प्यारे बच्चे, नृत्य का जो आरंभ होगा, नृत्य का आरंभ और अंत दोनों इंपॉर्टेंट है। अभी एमटीएस में ही पूछा गया, नृत्य का आरंभ आला रिपु से होता है। आरंभ तो नहीं पूछा लेकिन अंत पूछा है, किससे? आला रिपु से होता है। मतलब ये पोज है एक, क्या है ये एक? ये एक शुरुआत है भाई। कोई भी डांस होगा उसका एक फॉर्म होगा, तो जैसे ही इस डांस को शुरू करा जा रहा है, जैसे ही इसको शुरू करने जा रहे हैं, तो पहली फॉर्मेट कौन सी होती है? आला रिपु। ठीक है, starting of dance, starting of dance कहां से शुरू होगी? फ्रॉम आला रिपु, आला रिपु। अच्छा, नृत्य का अंत, ये क्वेश्चन mts 2021 में पूछा गया। नृत्य का अंत जब आप प्रीवियस ईयर लगाएंगे तो प्यारे बच्चे आप लोगों को पता चलेगा कि नृत्य का अंत तिल्लाना पर होता है। तिल्लाना, तिल्लाना बोले या थिलाना बोलो, तिलाना या थिलाना पर होता है। दो क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गए। एक तो मैंने बोला भरतनाट्यम का पुराना नाम सदिर है, devoted to temples, started from Alaripu and ends on, खत्म कहां पर होगा? तो आप कहेंगे भैया खत्म होता है तिल्लाना या थिलाना। बोले भाई चार चीजें याद रखेंगे, कोई दिक्कत इतनी बात में? तिल्लाना, वेरी गुड, बिल्कुल बहुत ठीक। तो क्या बोलेंगे? Ends on end of dance.
इस पोज पर ये खत्म होता है तिल्लाना, तिल्लाना, या आप इसको कह सकते हैं तिलाना। ठीक है, इस बात में कोई दिक्कत? अब इसमें एक कैरेक्टर होता है जिस कैरेक्टर का नाम है नटुवार। क्या बोलेंगे? नटुवार। तो एसएससी ने बड़ा शानदार क्वेश्चन पूछा अभी सीजीएल प्रीलिम्स 2022 में, नटुवार का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? ये कहीं ब्लॉक में आप लिखेंगे प्यारे बच्चे, यही भरतनाट्यम में। नटुवार, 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 सॉरी, भरतनाट्यम, नटुवार भरतनाट्यम में कविता पाठ करता है। भाई कोई डांस होगा तो किन्हीं पंक्तियों पर होगा, कविता पाठ करता है मतलब जो प्यारे बच्चे पोइट्री का सेक्शन है, उस पोइट्री के सेक्शन को कौन बोलता है? ये एक व्यक्ति है, कविता पाठ करता है। जैसे जो शायरी कहता है उसको आप क्या कह देते हैं? शायर कह देते हैं। जो पुस्तक लिखता है उसको आप लेखक कह देते हैं। जो कविता लिखता है उसको आप कवि कह देते हैं। जो कविताएं लिखने वाली स्त्री है उसको आप कवयित्री बोल देते हैं। यही कहते हो ना, पर राइटर कहते हो, पोइट कहते हो। ऐसे ही प्यारे बच्चे जो भरतनाट्यम की कविता को पढ़ता है उसको हम क्या कहते हैं? नटुवार कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? नटुवार। तो नटुवार आप क्या कहेंगे? Nattuvar related to, related to poetry section, poetry section of, of Bharatanatyam. कोई दिक्कत प्यारे बच्चे? तो याद रख लेना ये भरतनाट्यम की वो जरूरी चीजें हैं जो आपको कभी नहीं भूलनी। आराम से नोट्स बनाते चलें। जिन बच्चों को नोट्स नहीं बनाना है, पीडीएफ आपको प्यारे बच्चे जो हमारा बैच है आदर्श बैच, उसमें सेक्शन होगा, अपने आप आपको ओपन मिल जाएगा। जो बच्चे बैच परचेज कर चुके हैं वहाँ पर पीडीएफ मिलेंगी, बहुत शानदार राइटिंग में, जैसे मैं लिख रहा हूँ ऐसे ही लिखी हुई पीडीएफ आपको मिलेंगी। तो नोट नहीं करना चाहते हैं, पीडीएफ से पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ से पढ़ सकते हैं। अदरवाइज मेरी एडवाइस ये है प्यारे बच्चे कि आप चीज़ों को अपने हाथ से लिखें, क्योंकि जब आप हाथ से लिख देते हैं, किसी टीचर को चीज़ें क्यों ज़्यादा याद होती हैं? क्योंकि वो चीज़ों को बार बार लिखता है। और फिजिकल मेमोरी प्यारे बच्चे बहुत बड़ी मेमोरी होती है। हम में से बहुत सारे बच्चे शांत पढ़ते हैं, ऐसे मन करके बोलते हैं ना चुपचाप पढ़ना चाहिए, नहीं, फिजिकल मेमोरी का यूज करना चाहिए। लाइब्रेरी में तो आप तेज नहीं बोल सकते, तेज बोलना भी नहीं चाहिए।
धीरे धीरे आपको बोलना चाहिए, लिप्स आपके कम से कम हिलने चाहिए, ये फिजिकल मेमोरी है, ये देर तक स्थायी होती है, ठीक है। आगे आए, कोई दिक्कत इतनी बात में नोट कर चुके। भरतनाट्यम के बाद में प्यारे बच्चे मैं आपसे पूछता हूं, मुझे बताएंगे एक बार, भरतनाट्यम के बाद में हम दूसरे प्यारे बच्चे शास्त्रीय नृत्य की तरफ चलते हैं। दूसरा शास्त्रीय नृत्य था हमारा ओडिसी। बताएंगे एक बार ओडिसी का संबंध किस स्टेट से था? तो आप कहेंगे ओडिसी का संबंध भैया जी किससे था? वो ओडिशा से था, यही था ना, ठीक है। अच्छा, ओडिसी का संबंध उड़ीसा से है, लेकिन ये कब कहां पर आयोजित होगा? उड़ीसा में। ऐसा नहीं है इसको और कहीं देश में आयोजित नहीं कर सकते, हम कर सकते हैं, लेकिन इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है प्यारे बच्चे? भगवान कृष्ण की कथाओं पर आयोजित होता है, भगवान कृष्ण से संबंध है, भगवान कृष्ण से संबंध है, ठीक है। क्या बोलेंगे? Related to God Krishna, related to God Krishna. तो भगवान कृष्ण से इनका संबंध है, याद रख लेना। यह त्रिभंग मुद्रा में किया जाता है, त्रिभंग मुद्रा में किया जाता है। अभी त्रिभंग मुद्रा क्या होती है? यह त्रिभंग मुद्रा में किया जाता है, याद रख लेना। Performs in performs in triangular pose. Tribhanga मुद्रा होती है प्यारे बच्चे, एक पैर को मोड़कर, एक पैर मोड़ लिया, अब तुमको मेरा पैर तो दिखेगा नहीं, एक पैर मोड़ लिया और गर्दन दूसरी दिशा में कर ली, ये त्रिभंग मुद्रा। तो क्या बोलेंगे? बोलेंगे एक बार, ओडिसी का संबंध प्यारे बच्चे किससे? भगवान श्री कृष्ण से है। और कौन सा, कभी भी आपसे पूछा जाएगा कौन सा शास्त्रीय नृत्य है जो त्रिभंग मुद्रा में, ट्रायंगुलर पोज में किया जाता है, तो क्या कहेंगे आप? कहेंगे भैया जी वो ओडिसी है। कौन सा है? ओडिसी। तीसरा प्यारे बच्चे मैंने शास्त्रीय नृत्य आपको बताया मणिपुरी। बताएंगे किस स्टेट से इसका संबंध था? मणिपुरी का संबंध किससे था? आप कहेंगे इसका जो रिलेशन था वो था मणिपुर से। और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? ये वैष्णविज्म, जो वैष्णव संप्रदाय है, वैष्णव संप्रदाय जानते हो कि नहीं? अभी बताएंगे, याद रख लेना। यह वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है, वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है। क्या बोलेंगे? Related to Vaishnavism, sorry related to Vaishnavism. क्या बोलोगे? तो किससे संबंध है इसका? इसका प्यारे बच्चे वैष्णव संप्रदाय से संबंध है। ओके, कोई दिक्कत, कोई परेशानी इस बात में? ठीक है। अच्छा, यहाँ कृष्णा नहीं लिखा, अरे भैया गलती से कृष्णा लिख गया है, कोई नहीं, इतनी चीजें तुम कर लिया करो। अगर कभी कोई शब्द लिखने में मुझसे गलती हो जाती है तो उसके लिए पहले से माफी है। I am not a robot, छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं, लेकिन आप लोग याद दिलाते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इतनी बात में कोई परेशानी। तो मणिपुरी का संबंध हो गया प्यारे बच्चे मणिपुर से। और वैष्णव संप्रदाय, वैष्णव संप्रदाय क्या है? देखो, आप में से कितने लोग पूजा करती हैं सोलह सोमवार के व्रत, जिनको मनचाहा पति मिलता है? सबको मिलता नहीं है, हालांकि पता नहीं किसको कौन मिल जाए, फिक्स नहीं है। तो कहने की बात है, लेकिन फिर भी एक आस्था है। तो जो लोग भगवान शिव को इष्ट मान के पूजा करते हैं तो वो शैव लोग हैं, शैव, उनको शैव संप्रदाय के लोग बोलते हैं। और भगवान विष्णु को मानने वाले जो लोग हैं उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं वैष्णव। इन्हीं को हम नैनार और अलवार के नाम से जानते हैं। ये आप प्यारे बच्चे हिस्ट्री में पढ़ोगे, जब मैं आपको इतिहास पढ़ाऊंगा तब आप जानेंगे इस बात को, ठीक है। ये कह रहा है सारी लड़कियां रखती है व्रत है। <laughs> चौथा कौन सा था? कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी का संबंध प्यारे बच्चे बताएंगे एक बार कहां से है? कुचिपुड़ी का संबंध किस स्टेट से था? बहुत पूछा जाता है, तो बहुत सारे बच्चे परेशान हो जाते हैं, कहते हैं भैया आंध्र प्रदेश ऑप्शन में नहीं है। दरअसल में प्यारे बच्चे पहले आंध्र प्रदेश था और आंध्र प्रदेश से ही बना तेलंगाना, और कभी अगर आंध्र प्रदेश विकल्प में नहीं है और तेलंगाना लिखा हुआ है तो इसका मतलब आप क्या चुनेंगे? तब तेलंगाना चुनेंगे, क्योंकि तेलंगाना किससे बना है? आंध्रा से ही बना है। अगर भैया दोनों हुए ऐसा कभी हो नहीं सकता, अगर दोनों हुए तो फिर आंध्र प्रदेश चुनेंगे, क्योंकि आंध्र प्रदेश के कुचिपुड़ी गांव से इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है, आंध्र प्रदेश के कुचिपुड़ी गांव से क्या हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी। इतनी बात में कोई दिक्कत? अब कुचिपुड़ी के बारे में विशेष बात क्या है? इसमें एक स्पीच होती है कुचिपुड़ी में, स्पीच भाषण होता है। लिखना यह है, और ये क्वेश्चन वो है जो एसएससी ने पूछा है, एमटीएस ने ही। भैया एमटीएस बड़े तगड़े तगड़े क्वेश्चन पूछ रहा है, बिल्कुल। यह भाषण और अभी दिखाऊंगा मैं किस कौन सी शिफ्ट में पूछा गया था आपसे। यह भाषण और शुद्ध नृत्य को जोड़ता है।
एक स्पीच को और एक प्यारे बच्चे प्योर डांस को ये जोड़ता है। यह भाषण और शुद्ध नृत्य को जोड़ता है। भागवत पुराण, क्या बोलोगे? भागवत जानते हो ना? भागवत पुराण को आधार माना जाता है। अब यहां से क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है आपसे? क्वेश्चन पूछेगा वह कौन सा शास्त्रीय नृत्य है जिसमें भागवत की कथाओं को परफॉर्म किया जाता है। भागवत यानी कि भगवान श्री कृष्ण ने जो प्यारे बच्चे कुरुक्षेत्र में कहा, किसको? जो अर्जुन को समझाया, भगवत गीता के नाम से आप जानते हैं। तो भागवत पुराण को आधार माना जाता है, तो क्या बोलेंगे? रिलेटेड टू भागवत पुराण। पुराण एक हमारा प्यारे बच्चे अठारह पुराणों में से एक पुराण हो गया, रिलेटेड टू भागवत पुराण। इतनी बात में कोई दिक्कत? तो कौन सा भागवत पुराण से संबंध रखता है? आपका आंसर आना चाहिए भैया कुचिपुड़ी। कच्ची पूड़ी, कौन अंधा खाएगा कच्ची पूड़ी, इतनी बात याद रख लेना। तीसरा याद रखोगे, पीतल की तस्त्री, क्या बोलेंगे? ब्रास प्लेट आप इसको कह सकते हैं। पीतल की तस्त्री में पैर रखकर नृत्य करने का प्रचलन है, करने का प्रचलन है। जरूरी नहीं है कि हर बार किया जाए, लेकिन इसी में इस्तेमाल होती है पीतल की तस्तरी। कौन सी तस्तरी? ब्रास प्लेट। क्या बोलेंगे? तो आपसे कभी भी पूछा जाए वो कौन सा प्यारे बच्चे क्लासिकल डांस है जिसमें ब्रास प्लेट का इस्तेमाल होता है, तो क्या कहेंगे? ब्रास प्लेट का इस्तेमाल होता है भैया जी कुचिपुड़ी में। ठीक है सर, स्क्रीन क्लियर नहीं आ रहा है। प्यारे बच्चे आपको थोड़ी सी क्वालिटी पढ़ानी होगी अपनी। यहाँ हमेशा क्लासेस एक ही बोर्ड पर एक जैसी होती है, बहुत क्वालिटी है। एक बार थम्स अप करें आप, देखो कमेंट सेक्शन देखो, एक बार वो बच्चे थम्स अप करें जिनको क्लास साफ दिख रही है, तो आपके फ़ोन के नेटवर्क या नेटवर्क एरिया की दिक्कत होगी। ठीक है, इतनी बात में कोई दिक्कत, याद रख लेना। चौथा पॉइंट है इसमें, इसमें कर्नाटक संगीत को पेश किया जाता है। अभी एसएससी सीजीएल प्रीलिम्स में पूछा गया 2022 वाले में जो पीछे हुआ था आपका लेटेस्ट, इसमें कर्नाटक संगीत पेश होता है। अभी कर्नाटक संगीत क्या होता है ये नहीं जानते आप, ये आप मैं आपको पढ़ाऊंगा मैं म्यूजिक में, याद रखेंगे। इन कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी There are performance of performance of Karnataka music, Karnataka music. तो कर्नाटक म्यूजिक प्यारे बच्चे किसमें होता है? आप कहेंगे वो कुचिपुड़ी में होता है। तो ये हमारे चार शास्त्रीय नृत्य हो गए। पांचवा शास्त्रीय नृत्य कौन सा था हमारा? तो पांचवा शास्त्रीय नृत्य था हमारा कथक। अब बताएं कथक का एक और क्या नाम मैंने आपको बताया था? बोलेंगे प्यारे बच्चे कथक का एक और नाम मैंने आपको क्या बताया था? तो आप कहेंगे भैया आपने बताया था नटवरी, नटवरी। और अभी एसएससी जेई ने पता है क्या पूछा? एसएससी जेई ने एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा 2021 में। उसने पूछ लिया नटवरी का अर्थ है। अब कोई क्या बोले नटवरी का क्या अर्थ है? तो नटवरी का अर्थ है कि कृष्ण से संबंध। तो ये हमको पता होना बहुत जरूरी है कि नटवरी में क्या होता है प्यारे बच्चे, या कथक में क्या होता है। उत्तर भारत का एकमात्र ये शास्त्रीय नृत्य मैंने आपको बताया कथक, याद रख लेना। यह है राधा कृष्ण की कथाओं से संबंध है, यानी प्रेम पर आधारित है। यह है राधा कृष्ण की कथाओं पर आधारित है। तो कौन सा है प्यारे बच्चे जो राधा कृष्ण की कथाओं पर आधारित है? कथक है। क्योंकि राधा कृष्ण की कथाएं कहाँ की हैं? तो ब्रज क्षेत्र, ब्रज एरिया कौन सा है हमारा? मथुरा। यही तो भगवान श्री कृष्ण का संबंध है मथुरा से। आपका प्यारे बच्चे हम बोले पूरा ब्रज क्षेत्र हम बोल सकते हैं, मथुरा बोलो आप, उसमें स्पेशली कभी वृंदावन आप कह सकते हैं, या आसपास का जो एरिया है। तो क्या बोलेंगे? Based on the stories of, on the stories of Radha and Krishna, Radha Krishna. दिक्कत कोई परेशानी इतनी बात में बोलेंगे? ये हमारा पांचवा शास्त्रीय नृत्य हुआ। और ये प्यारे बच्चे वो सभी क्वेश्चन हैं जो एसएससी ने कवर किए हैं या कवर कर सकती है या पूछा जा सकता है। छठा क्या था प्यारे बच्चे हमारा? कथकली। कथकली कहाँ का था प्यारे बच्चे? तो आपका आंसर आएगा भैया जी कथकली था केरल का। कथकली कहाँ का था? केरला का है।
इसके प्यारे बच्चे क्या विशेष चीजें हमको याद करनी होंगी, तो इसका संबंध हम याद कर सकते हैं। अच्छा, कथकली के साथ में एक और बताओ, केरल का और कौन सा बताया था मैंने आपको? तो आप कहेंगे मोहिनीअट्टम। थोड़ा सा दो लाइन का स्पेस छोड़ के दोनों को साथ लिखना ताकि अंतर दोनों का आपको समझ में आए। एक ही स्टेट के ये दो क्यों हैं, बाकी तो नहीं है किसी का। मोहिनी अट्टम ये भी कहाँ का बताया था प्यारे बच्चे मैंने आपको? केरल का। ठीक है, मोहिनी अट्टम, भस्मासुर राक्षस जानते हो, सबको जलाने लग गया। भगवान विष्णु ने फिर मोहिनी का रूप धारण किया और डांस डांस में उसका हाथ उसके ऊपर रखवा दिया, खुद ही जलकर भस्म हो गया वो। ठीक है, तो कथकली प्यारे बच्चे जो केरल का है, तो कथकली के बारे में इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये पुरुषों द्वारा किया जाता है और मोहिनी अट्टम महिलाओं द्वारा। क्या बोलोगे? पुरुषों द्वारा किया जाता है, पुरुषों द्वारा। किसके द्वारा? इसको मेल्स करते हैं। और ये किसके द्वारा किया जाता है? स्त्रियों नहीं लिख सकते क्योंकि इसमें स्त्रियां नहीं होती, एकल महिला होती, एक महिला इसको करती है। याद रख लेना, एकल महिला द्वारा यानी अकेली महिला द्वारा, अकेली महिला द्वारा किया जाता है प्यारे बच्चे आपका क्या? मोहिनी अट्टम। ये बात याद रखें। अब इंपॉर्टेंट एक और बात है, क्या बात है? जो प्यारे बच्चे हमारा कथकली है, इसमें कहानियां, वह कौन सा शास्त्रीय नृत्य है जिसमें रामायण महाभारत की कहानियों को आधार बनाया जाता है, उनके जो किस्से हैं उसको ये परफॉर्म करते हैं। जैसे राम बन जाएगा एक, भगवान श्री राम बन गए, और एक बनेगा रावण। तो भगवान श्री राम तो नायक है, हीरो है, और विलेन कौन है? तो विलेन आप कहेंगे रावण है। तो पुरुषों द्वारा किया जाता है, याद रख लेना, रामायण महाभारत इसके आधार हैं। रामायण महाभारत इसके आधार हैं। क्या बोल सकते हैं? Based on Ramayana and Mahabharata. तो हमारे प्यारे बच्चे महाकाव्य हैं ये, तो जीवन जीने की शिक्षा हमको देते हैं। रामायण महाभारत इसके क्या हैं? आधार हैं। तो दिक्कत इस बात में? अच्छा, अब भैया जब रामायण इसका आधार है तो एक तो विलेन दिखाएगा, तो याद रख लेना जो कथकली है उसमें जो नायक होता है, नायक का मतलब समझ रहे हैं, जो हीरो होगा।
जो हीरो होगा और एक जो खलनायक होगा, यानी कि जो विलेन होगा, विलेन क्या बोलोगे, जो विलेन होगा, डाकू मत बोल देना, तो उसको तो बोलते हैं खलनायक को तो कथी, कथी, और जो हीरो होता है उसको बोलते पाचा। बात समझे? जैसे मैंने बोला था भरतनाट्यम में नेटुवार होता है, वो कविता को पढ़ता है, तो आपसे कभी पूछ ले पाचा और कथी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो क्या आंसर आएगा? आप कहेंगे पाचा का संबंध है भैया जी कथकली से। और पाचा किसका अभिनय करता है? वो प्यारे बच्चे आपका नायक का अभिनय करता है, हीरो का अभिनय करता है। ठीक है, खलनायक विलेन, इसको कथी हम बोलते हैं। अच्छा, एक और बात पर आते हैं कथकली में, इसमें चेहरे के हाव भाव पर ध्यान दिया जाता है। इसमें यानी गेस्चर ऑफ फेस इसमें इंपॉर्टेंट है। इसमें चेहरे का हाव भाव, हाव भाव समझते हो ना, गेस्चर, जैसे लड़कियां पानी पटाखे खाते समय गेस्चर देती हैं, या आप ऐसे समझ सकते हैं लड़कियां जैसे नाक चढ़ाती हैं, तिरछी नाक, मतलब इसमें ठोड़ी, नाक, कान, भौं, इन सब के क्या गेस्चर हैं, इस ये सब का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है प्यारे बच्चे किसमें, कथकली में। इसमें चेहरे के हाव भाव का प्रदर्शन किया जाता है। तो वह कौन सा क्लासिकल डांस है? यानी लड़के मुंह नहीं बनाते ना, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, इसमें बुरा मानने की कोई बात नहीं है, हम अपनी प्यारी बहनों को कुछ भी बात कह सकते हैं, ठीक है। इसमें चेहरे का हाव भाव का प्रदर्शन किया जाता है, कोई दिक्कत इस बात में? अच्छा, मोहिनीअट्टम बस इतना अंतर है कि कथकली तो करते हैं पुरुष, जैसे ये डांस की तरह है, पंजाब में भांगड़ा कौन करता है? पुरुष, गिद्दा महिलाएं करती हैं। ऐसे ही प्यारे बच्चे शास्त्रीय में क्या होता है, केरल में कथकली पुरुष करते हैं, मेल्स के द्वारा किया जाता है, क्या बोलेंगे, बाय मेल्स, इसको मेल करते हैं। और इसमें क्या करती है आपकी सिंगल फीमेल, कोई भी एक प्यारे बच्चे महिला अकेली होगी, वो इस नृत्य को करती है। कोई दिक्कत? <laughs> कोई नहीं, मेरी कोई बात किसी को बुरी लगे तो उसके लिए रियली सॉरी। सत्रिया, आठवां कौन सा था हमारा? सत्रिया, और ये सबसे नया है।
सत्रिया ये सबसे नया है प्यारे बच्चे। बोलेंगे एक बार इसका संबंध किससे था, तो आप कहेंगे इसका संबंध भैया जी असम से था। असम, क्या कहेंगे? असम से इसका संबंध है। ठीक है, अच्छा ठीक है जी। मैंने बोला ये सबसे नया है। अब ये सबसे नया है तो इस बात का क्या मतलब है, और जो सबसे पुराना है इस बात का क्या मतलब? तो पुराने से मतलब है भरतनाट्यम। तो भरतनाट्यम को कहा जाता है प्यारे बच्चे सिर्फ सुनना, दूसरी शताब्दी का है। तमिल में एक ग्रंथ लिखा गया था जिसका नाम है शिल्पाधिकारम। तमिल साहित्य में एक ग्रंथ लिखा गया जिसका नाम है मणिमेखले। तो उन दोनों में भरतनाट्यम के बारे में जानकारी मिली, जिससे पता चला कि ये तो दूसरी शताब्दी के हैं। फिर बात आई कि नहीं नहीं, इनके बारे में तो भरत मुनि ने ही बता दिया था, और लगभग उन्होंने बताया आपका 2000 ईसा पूर्व में। तो बात हुई कि सबसे पुराना भरतनाट्यम के बारे में पता चलता है। सत्रिया प्यारे बच्चे पहले से नहीं था, पहले शास्त्रीय नृत्य हमारे हुआ करते थे सिर्फ और सिर्फ सात। ये कौन सा शास्त्रीय नृत्य बना? आठवां, सबसे नया, और इसको जोड़ा गया याद रख लेना सन 2000 में। इसको वर्ष 2000 में मान्यता मिली। अच्छा भैया कोई मान्यता देने वाला भी होता है, मतलब नौवा भी बन सकता है? हाँ, क्यों नहीं बन सकता। भारतीय संगीत अकादमी है प्यारे बच्चे, भारतीय नृत्य अकादमी है, इंडियन डांस एकेडमी है, वो प्यारे बच्चे रजिस्टर करते हैं। इसको वर्ष 2000 में, याद रख लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, 2000 में शामिल किया गया। और इसके फाउंडर बहुत पूछे जाते हैं। मैं ये कहता हूं एसएससी दीवानी है इस क्वेश्चन की, याद रखना तुम मेरी बात को। सत्रिया कहां का है और इसके फाउंडर कौन है, एसएससी दीवानी है, दिल दे चुकी है इस क्वेश्चन को। जैसे वो नहीं है, मैं भूल भी गया अब तो बहुत सारे नाम। एसएससी इस बात को ये कह सकती है हम दिल दे चुके सनम। इसको, इसके संस्थापक को, इनके जो संस्थापक हैं उनका क्या नाम है, जो फाउंडर हैं सत्रिया के, क्या बोलोगे? श्रीमत शंकर देव, श्रीमत शंकर देव, श्रीमत शंकर देव, ठीक है, ये इसके फाउंडर हैं श्रीमत शंकर देव। किसके फाउंडर हैं प्यारे बच्चे? ये संस्थापक हैं हमारे किसके, आप कहेंगे सत्रिया के। अब एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, अभी आप लोगों को नहीं पता होगा, एक डांस है असम का अंकिया नाट, बड़े मजेदार तरीके से हम याद करेंगे। जो प्यारे बच्चे याद रख लेना, सत्रिया को किस नृत्य के लिए लाया गया था? सत्रिया को एक लोक नृत्य है असम का अंकिया नाट, आप पढ़ेंगे, मैं पढ़ाऊंगा आपको, डोंट वरी। किसी भी नाम को देख के ऐसे भयभीत नहीं होना, डरना नहीं है, ये कैसा नाम है। सत्रिया को अंकिया नाट, अंकिया नाट के प्रदर्शन के लिए लाया गया, प्रदर्शन के लिए, प्रदर्शन के लिए लाया गया। ठीक है जी, ये इतनी बात आप लोग। तो इस तरह से ये हमारे आठ प्यारे बच्चे शास्त्रीय नृत्य हुए। ठीक है, बड़े ध्यान से आप लोगों ने इनको देखा होगा, सुना होगा, पढ़ा होगा। रिवीजन जरूर करना है, दस मिनट बस। और जब दस दस मिनट रिवीजन करोगे तो एक समय ऐसा आएगा एक दो बार रिवाइज करने के बाद में कि चीजें आपकी फिंगर टिप्स रहेंगी। अब बात आती है एसएससी ने इस फॉर्मेट से क्या क्या क्वेश्चन पूछे। क्वेश्चन बहुत पूछे हैं, पूछ लिया मोहिनीअट्टम का संबंध किससे है, तो वो क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए नहीं लेके आया, जस्ट बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया है आपसे प्यारे बच्चे कुचिपुड़ी का संबंध किस राज्य से है, और विकल्प में आंध्र प्रदेश नहीं था तो मैंने आपको बता दिया तेलंगाना, तब आप चुने। तो अभी सात क्वेश्चन है, उम्मीद करूंगा सात ही सेकंड में उत्तर देंगे, बहुत ध्यान से अगर पढ़ रहे हैं कोई दिक्कत? ठीक है, क्या बोलेंगे? सत्रिया को अंकिया नाट के प्रदर्शन के लिए लाया गया। अंकिया नाट को अंग्रेजी में भी अंकिया नाट ही बोलेंगे, अंकिया नाट। सत्रिया ऐसे लिख सकते हैं आप, Sattriya came to came to Ankiya Naat performance. ठीक है, इतनी बात में कोई दिक्कत बोलेंगे भाई। अभी शुरू करते हैं प्यारे बच्चे, और ये वो टॉपिक है अगर आपने पढ़ लिया शास्त्रीय नृत्य से बनने वाला कोई भी क्वेश्चन आप प्यारे बच्चे कभी गलत कर नहीं सकते। आएंगे, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्या बोलोगे? निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य के प्रकार उत्तर भारत से संबंधित है? बोले भैया, जो उत्तर भारत से संबंधित है वो कौन सा है? कुचिपुड़ी कहां बताया? कच्ची पूड़ी अंधा खाएगा, आंध्रा का है। ओडिसी ओडिशा है, ठीक है। मोहिनीअट्टम प्यारे बच्चे केरला है। और कथक कहाँ का था? यूपी का है। और अकेला है जो प्यारे बच्चे उत्तर भारत से संबंधित है। क्या बोलेंगे? अरे उसमें मैंने ईयर लिखने के लिए कहा था रवि से, बोले क्या ईयर वाली पीडीएफ जिसमें ईयर लिखे हुए थे। एक सेकंड देना प्यारे बच्चे बस।
बोलेंगे भैया, ठीक है। अभी एक अखबार वो ईयर भी इसमें लिखे हुए हैं ताकि आप लोग ये देख पाए कि किस शिफ्ट में ये पूछा गया है। बहुत बढ़िया, इतने आप बता सकते हो आप कैसे हो। बस दस सेकंड का समय देंगे। प्रकाश तिवारी जी कथक कथक आंसर आता हुआ, very good. Sir SSC GD में भी कुछ पूछा जाता है, सब जगह पूछा जाता है। जी शायरी सुना दो, शायरी सुनने को चाहिए तुमको। एक प्रॉमिस पे मिलेगी, याद रखो कि एक भी चीज़ जो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा उसका एक भी टिप्स आप नहीं भूलेंगे कभी भी, नेवर। वो फॉलो करोगे तो मिलेगी रोज। चलो भाई, हाँ यही है, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, एसएससी सीएचएसएल का पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब आते हैं हम एमटीएस, प्यारे बच्चे आपका 6 अक्टूबर 2021 को पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से पढ़ना और आंसर देना। एक ऐसा नृत्य है, एक ऐसा नृत्य है जो भाषण, माइम और शुद्ध नृत्य को जोड़ता है। किसको जोड़ता है? भाषण, माइम और शुद्ध नृत्य को जोड़ता है। आप कहेंगे भैया कुचिपुड़ी में हमने ये बात नोट की, तो पूछा गया क्वेश्चन है, ये अपनी रिसर्च है, इसी के लिए हम जाने जाते हैं। और एसएससी के लिए मैं आपको एक इनपुट दे चुका हूं, आप सीजीएल 2022 उठाए, 2021 का कोई भी पेपर उठाए, आपको प्यारे बच्चे 50% से ज़्यादा क्वेश्चन रिपीटेड मिल जाएंगे, लेकिन आपको एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है, वो उन चीज़ों के लिए मैं मौजूद हूँ। ठीक है, आगे आएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतनाट्यम शैली से संबंधित है? ये भी प्यारे बच्चे आपका सीएचएसएल में क्वेश्चन पूछा गया। मंगलाचरण जानते हो क्या? हरिझाम जानते हो क्या? बटु नृत्य जानते हो क्या? थिलाना या तिल्लाना पढ़ा था या नहीं? मैंने बोला था कि प्यारे बच्चे आपका भरतनाट्यम का जो अंत होता है, आलारिपु से इसकी शुरुआत होती है और अंत किस पर होता है इसका, तो क्या बोलेंगे? एंड्स ऑन, एंड्स ऑन तिल्लाना, या इसी को हम तिल्लाना के नाम से भी जानते हैं। बात को समझे? आगे आएंगे।
अंतिम है ये। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य मंदिरों को समर्पित है और इसे पहले सादिर के नाम से जाना जाता था? तो कथकली को जाना जाता था क्या? कथक का तो नाम है नटवरी, इसको जानते हैं हम, नटवरी कहते हैं, ठीक है, यूपी का है। मणिपुर का मणिपुरी है। कथकली है क्या प्यारे बच्चे? आप कहेंगे नहीं भैया, सबसे पुराना है भरतनाट्यम। और याद रख लेना, भरतनाट्यम के बारे में जानकारी तमिल ग्रंथ कौन सा है, बारे में जानकारी तमिल ग्रंथ, तमिल ग्रंथ एक स्क्रिप्चर है इनका, क्या नाम है उसका? शिल्पाधिकारम। ये मैं प्यारे बच्चे आपको शिल्पाधिकारम के बारे में हिस्ट्री में पढ़ाऊंगा जब मैं आपको तमिल इतिहास पढ़ाऊंगा। शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम में मिलता है, ठीक है जी, इसमें मिलता है शिल्पाधिकारम में हमको इसके बारे में जानकारी मिलती है। नेक्स्ट, भारत का पहला पारंपरिक नृत्य कौन सा है जिसे थिएटर कला के रूप में नए सिरे से तैयार किया गया है? इसे देश और विदेश दोनों में व्यापक रूप से प्रदर्शित किया गया है। तो पूछ रहा भारत का पहला पारंपरिक नृत्य, तो सबसे पहला कौन सा है भारत का, यानी सबसे प्राचीन क्लासिकल डांस हमारा कौन सा है? तो हम कहेंगे भैया कुचिपुड़ी है क्या? नहीं जी। मणिपुरी है क्या? नहीं जी। कथकली है क्या केरल का? नहीं जी। भरतनाट्यम तमिलनाडु का है। भरतनाट्यम तमिलनाडु का ये सबसे प्राचीन प्यारे बच्चे क्या है हमारा शास्त्रीय नृत्य है। सबसे नया सत्रिया है जिसको सन 2000 में जोड़ा गया। सत्रिया किस राज्य का पारंपरिक हिंदू लोक नृत्य है? कब पूछा गया आपका? सीएचएसएल में पूछा गया क्वेश्चन। मणिपुर, असम, गोवा या उड़ीसा? तो बड़ी आसानी से भैया असम। एक नट्टुवार, नट्टुवार प्यारे बच्चे अभी 2022 में पूछा गया, एक नट्टुवार एक नृत्य गायन आयोजित करता है। तो नट्टुवार का संबंध किससे है? बोलेंगे एक बार, क्या बोलोगे? आप कहेंगे भैया नट्टुवार का संबंध है भरतनाट्यम से, और ये क्या करता है आपका, जब भरतनाट्यम शुरू होता है तो कविता पाठ करता है। क्या करता है ये? कविता पाठ ये करता है। ठीक है, कोई दिक्कत? एक बार थम्स अप करके मुझे बता दो ऐसे कौन बच्चे हैं सातों क्वेश्चन बना पाए। सातों क्वेश्चन सिर्फ वो बच्चे बना पाए होंगे जिनका क्लास में प्यारे बच्चे बहुत फोकस रहा होगा।
कोई दिक्कत? और सुनो मेरी बात, बहुत मेहनत करते रहना, रिवीजन प्यारे बच्चे अपना बराबर रखना। क्लास के लिए मैं आपको बता चुका हूँ इतना टाइम आप लोगों के पास है, क्योंकि मैथ और रीजनिंग अगर होते तो वहाँ पर आपका बहुत सारे घंटे बेकार हो रहे होते। मैथ और रीजनिंग करना जरूर, एस्केप मत करना, क्वालिफाई करना है, ऐसा ना हो कि कहीं जीएस की कॉपी आपकी जांच ही ना जाए। तो इसीलिए 30 मिनट 40 मिनट उनको देते रहना, ठीक है। एक एक मॉक प्रैक्टिस सेट लगाते रहना उनका। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? और सुनो मेरी बात को, मेहनत करो, खुद को प्रूव करके दिखाओ। जब तक सिलेक्शन नहीं होता तब तक मेहनत करते रहें। और बड़ी चर्चित बात है, मंजिलें मंजिलें लाख कठिन हो गुजर जाऊंगा, हौसला हार के बैठूंगा मर जाऊंगा। मतलब हौसला नहीं हारना आपको, अगर आपके अंदर हौसला है ना तो आप सब कुछ कर सकते हैं। और वैसे मैं फालतू के इस मोटिवेशन से बहुत बचता हूँ आप लोगों को। मेरा मानना है कि आप कंटेंट को बहुत अच्छे से तैयार करें तो आप सिलेक्शन पे पहुँच जाते हैं। तो मंजिलें लाख कठिन आए गुजर जाऊंगा, हौसला हार के बैठूंगा तो मर जाऊंगा। और चल रहे थे जो मेरे साथ कहाँ है वो लोग, और चल रहे थे जो मेरे साथ कहाँ है वो लोग, जो ये कहते थे कि रास्ते में बिखर जाऊंगा। तो रास्ते में बिखरना नहीं है। जिस उत्साह के साथ हम पहले दिन तैयारी शुरू करते हैं ना, अगर वही उत्साह हमारा प्यारे बच्चे एग्जाम डेट तक बना रहे तो कोई हमको सिलेक्शन से प्यारे बच्चे दूर नहीं कर सकता है। लेकिन हम भटकते हैं। आज हमने तैयारी की, कल हमारा मूड होगा, आज हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे से, कल हम एक घंटा कम कर देंगे, परसों हम शादी में चले जाएंगे, उससे अगले दिन हम कहीं और चले जाएंगे, किसी दिन हमको नींद ज़्यादा आएगी। बात है जब जब आप प्यारे बच्चे अपने लक्ष्य से भटकेंगे, वही बात है जब जब आपको मछली की आंख की जगह प्यारे बच्चे जब और कुछ दिखेगा तब आप भीम बनेंगे, तब आप अर्जुन नहीं बनेंगे। तो ख्याल रखिए अपना बहुत सारा, बहुत अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और सिलेक्शन तक हम पहुंचेंगे, ये एक प्रॉमिस है। मिलते हैं कल को प्यारे बच्चे इसी समय 12 बजे शास्त्रीय नृत्य, जो प्यारे बच्चे कलाकार हैं जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और पीडीएफ आपको प्यारे बच्चे मिल जाएगी। 3 दिन की डेमो क्लास है, डेमो क्लास आपकी यूट्यूब पर होगी, एप्लीकेशन पर नहीं मिलेगी आपको। और प्यारे बच्चे याद रखें, 3 दिन के बाद ये क्लासेस आपकी कहाँ एप्लीकेशन पर शिफ्ट हो जाएंगी, फिर क्लासेस लाइव आपको एप्लीकेशन में मिलेगी। तो उम्मीद करूंगा आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी, तो ज़रूर अपना रिव्यू दें। एक प्यारे बच्चे 5 सेकंड का आपका कमेंट हमारे लिए बहुत कीमती होता है, और बाकी कोई भी आपका सुझाव है हमेशा देते रहें। आपका अपना चैनल है, आपका अपना परिवार है। ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती। Thank you.